हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि कैसे आप अपने ब्लॉग पोस्ट को कैटेगरी वाइज आप पब्लिस कर सकते हैं जैसे कि मान लिजी आपने ब्लॉगिंग से रिलेटेट कैटेगरी बनाई है या लेबल बनाया है तो उसके अंदर आप कैसे पोस्ट को डाल सकते हैं इस वीडियो को पूरा देखिए श्टेप बाइश्टेप सारी चीजे मैं गा माइक रखिएगा और वीडियो को लाइक जरू करिए कॉमेंट में बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और ब्लॉगिंग सीखना चाहते हैं तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करिए नोटिफिकेशन बिलको ओन करिए ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियो को कोई भी ओपन करता है तो उसमें question mark m equal to 1 का issue आता है अब ये issue आता है इसलिए क्योंकि आपका जो template होता है वो mobile version में जब open होता है तो ये आता है तो इसको आप कैसे fix कर सकते हैं इससे कुछ problem होती है जब आप अपनी website को wordpress पे migrate करते हैं तो इस issue को fix करना बहुत जरूरी है description में है साथी साथ i button पे भी आपको इसका link मिल जाएगा अब चलिए बात करते अपने topic पर आते हैं for example ये एक demo blog है अब मान लीजे मैंने ये post लिखा है ठीक है blogging in 2020 अब ये जो post है ये blog नाम का label बना है blog नाम का ये label जो category है अब इसके अंदर अगर इस पे कोई भी जाता है तो इसके अंदर मेरी ये post show होने चाहिए for example मैं इस पे blog पे जब click करता हूँ अभी मैं आपको दिखा देता हूँ पूरा यहाँ पर देखी जैसे blog पे मैंने click किया तो ये label wise category wise याने कि label wise या category wise यहाँ पे show हो रही है तो यहाँ पे देख सकते हैं ये blogging वाली post जो है इसके अंदर आ रही है तो कैसे ये जो label या category बनाया है हो या हो सकता है आपने यहाँ पे menu बनाया है ठीक है तो इसके अंदर हम कैसे अपनी post को publish कर सकते हैं इस label के अंदर ठीक है उस पे ये video है ठीक है तो सबसे पहले आपको देखिए जब भी आप कोई भी post लिखने जाए आप जितनी भी label बनाए जितनी भी category बनाके रखे हैं उसमें क्या करना है आपको जैसे कि ये post है ठीक है इसको मैं सबते पहले draft में convert करता हूं यहाँ पे river to draft करता हूं उसके बाद आपको दिखाता हूं ठीक है अब इस पे मैं यहाँ पे चलता हूं post पर अपने ठीक है वेट करे मैंने select कर लिया ठीक है ये label मैंने select कर लिया ठीक तो ये label select करना है मैं लीजिए मुझे इसको biography में नहीं रखना है तो मैं यहाँ पे ये label uncheck कर दूँगा केवल ब्लोग में रखना है मैंने यह लेबल सेलेक्ट कर लिया और भी लेबल आप बनाना चाहते हैं माल जिये आप कोई और लेबल माल लीजिये मैं चाहता हूं कि यहां पर एक क्रिकेटर पर पोस्ट लिख 17 तो मान लीजिए यहाँ पे क्रिकेटर बायग्रफी नाम से एक मैं लेवल बना लेता हूँ, कैटगरी बना लेता हूँ तो आप यहीं से डारेक्ट कैटगरी को बना भी सकते हैं, देखिए एड लेवल है, इस पर आपको मैं लिख देता हूँ क्रिकेटर ठीक है? यहां पर मैं क्रिकेटर लीग दिया और यहां पर simply मैं कि कि को यहां पर create new है कि क्रिकेटर इस पर मैंने चेकमार्क लगा दिया और यह लेबल हमारा जो है बन गया ठीक है सकते हैं अब इसके अंदर यह Post हमारी जो है Publish होगी, तो इस तरह से आप Leble बनाव भी सकते हैं और यहां पर इसको Publish भी कर सकते हैं, उसके अंदर अपनी Post को डाल भी सकते हैं उसके बाद यहां पर देखिए मालीचे में केवल ब्लॉग और बैगरफी दोनों में मैं पर अपनी इस post को दिखाना चाहता हूं तो यहां पर मैं इसको भी चेक कर दिया और यहां पर publish button पर click कर देना है confirm कर देना है तो जब भी आप कोई भी post लिखते हैं अगर उसको category में डालना है तो आप post लिखते time भी उसमें लेबल साप से पूछता है कौन से लेबल में इसको आप सो कराना चाहते है किस किस लेबल में सो कराना चाहते है पूरा आप यहां पर decide कर सकते हैं आपके हातों में होता है और अगर उस post को आप किसी और लेबल में डालना चाहते हैं नया बना कर तो simply बनाने का option भी मैंने आपको दिखा दिया I hope यह आप समझ गए होंगे अब फिलाल मैं अपनी website पे आता हूँ और biography में भी मैंने इसको डाल दिया है तो चलिए यहाँ पर biography वाले पर click करते हैं यह blogger के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी question था और मुझे comment में पूछा भी था लोगोंने तो मैंने सोचा इस पर एक वीडियो जरूर बनाना चाहिए I hope यह वीडियो आपको पसंद आयोगा अगर यह वीडियो आपको पसंद आयद वीडियो को like जरूर करिएगा चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बिल्कुछ जरूर रॉम करिए थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो